नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम चुनाव को लेकर के मतगणना जारी है। 12 बजने वाले हैं और अभी तक के जो रुझान मिल रहे हैं उसमें BJP अप्रत्याशित रूप से 83 सीट्स पे यानी तिरासी सीटों पे आगे चल रही है। जो अभी तक सत्ता में थी यानी कि TRS वो उनतालीस चालीस सीटों के आसपास लीड कर रही है, जबकि हैदराबाद में अपनी धाक जमा करके सबको चैलेंज करने वाली पार्टी AIMIM ओवैसी की पार्टी को करारा झटका लगा है और वो सत्रह सीटों पे आगे चल रही है। हालांकि अभी ये रुझान है, लेकिन जिस तरीके से भगवा पार्टी ने चुनाव प्रचार अभियान चलाया था, गृह मंत्री Amit shah, BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत तमाम बड़े नेता चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे थे और वो रणनीति उनकी कामयाब सी दिख रही है और उनको बढ़त मिल रही है। अभी अभी मिली जानकारी के मुताबिक BJP 83 सीटों पे आगे चल रही है। आपको बता दें कि पिछले नगर निगम के चुनाव में डेढ़ सौ में से निन्यानवे सीटें मिली थी TRS को और AIMIM को मिली थी चौवालीस सीटें, और अब जो है दोनों बुरी तरह से घट रहे हैं और BJP को जो उस समय दो सीटें मिली थी अब वो 83 सीट्स पे लीड कर रही है। कुल वहाँ पे 150 सीटें हैं, छिहत्तर चाहिए बल्कि बहुमत के लिए, और वो आंकड़ा BJP पार करती हुई सी दिख रही है। आपको बता दें कि BJP ने जिस तरीके से इस चुनाव में ध्रुवीकरण का प्रयास किया, हैदराबाद को भाग्यनगर बनाने की बात कही और ओवैसी को ललकारा, उसकी वो रणनीति कामयाब दिख रही है। बेशक ओवैसी यह कहते रहे कि गली कूचे के चुनाव में BJP के बड़े नेता उतर रहे हैं, इसका क्या मतलब है, लेकिन BJP बढ़त बनाए हुए हैं। हालांकि अभी अंतिम नतीजों का हमें इंतजार करना चाहिए, लेकिन ये बड़ी खबर है कि BJP जिस मुस्तैदी से हैदराबाद, ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम का चुनाव लड़ी, वो वहाँ पे भारी पड़ रही है दूसरे दलों पे। कांग्रेस का तो कोई अता पता ही नहीं है, एक दो सीटों पे मामूली बढ़त लिए हुए है। तो इस पूरी मतगणना पे हम नज़र बनाए हुए हैं, जैसे ही अपडेट मिलेगा हम आपसे साझा करेंगे। आप रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें।